सभी CSC vle के लिए गुड न्यूज है। CSC डिजिटल सेवा पोर्टल में चार ऐसा न्यू सर्विस लाइव हुआ है जिसमें आपका इनकम काफ़ी हद तक बढ़ने वाला है। तो चलिए इस वीडियो में आपको दिखाएंगे चार ऐसा क्या-क्या सर्विस आया है कि डिजिटल सेवा पोर्टल में कि आप, आपका इनकम में जो है बढ़ोतरी आएगा। साथ में वो सभी सर्विस कहाँ-कहाँ आपको देखने को मिलेगा डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन करने के बाद वो भी दिखाएंगे। साथ में कितना कमीशन रखा गया है, जिस भी सर्विस में कमीशन लाइव किया है वो सर्विस में कितना कमीशन रखा गया है, चलिए दिखाते हैं और बात करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे ये एक्सिस बैंक का। तो यहाँ पर अभी देखोगे CSC ने एक पोस्टर जारी किया है CSC के तरफ से, CSC के माध्यम से खोले एक्सिस बैंक ई केवाईसी अकाउंट। तो एक्सिस बैंक का अभी अकाउंट आप इंस्टेंट ओपन कर सकते हो ई केवाईसी के थ्रू, मतलब फिंगरप्रिंट या फिर आयरिस लेके इंस्टेंट अकाउंट ओपन होने वाला है। यहाँ पर बता दें कि यहाँ पर अगर किसी का भी एक्सिस बैंक में ई केवाईसी के थ्रू अकाउंट ओपन करोगे तो मिनिमम पाँच सौ रुपया लगने वाला है कस्टमर को, जिसका खाता फौरन खोल दिया जाएगा, मतलब तुरंत इंस्टेंट एक्टिवेट हो जाएगा आपका अकाउंट। हालांकि फिलहाल इसका कमीशन कितना रखा जाएगा CSC vle को ये यहाँ पर अभी तक दर्शाया नहीं गया है। यहाँ पर अगर देखोगे तो साफ-साफ लिखा गया है coming soon Axis bank instant launching e KYC account through digital Seva portal. ये कहाँ से ओपन करोगे डिजिटल सेवा पोर्टल में वो भी दिखाएंगे आपको। ये पहला सर्विस हो गया। दूसरा सर्विस आपको ये देखने को मिल जाएगा एक्सिस बैंक और एलआईसी के थ्रू। यहाँ पर देखोगे इसमें काफ़ी ज़्यादा और बड़ा कमीशन रखा गया है, साढ़े सात सौ रुपया, मतलब सात सौ पचास रुपया कमीशन रखा गया है एक लीड में, अगर सक्सेस हो जाता है तो। अगर आप इसमें काम करते हो तो अच्छा खासा कमीशन कमा सकते हो। चलिए हम आपको दिखा देते हैं क्या क्या यहाँ पर लिखा गया है। अब डिजिटल सेवा पोर्टल पर LIC Axis bank credit card सेवा लाइव, तो ये सर्विस अभी लाइव हो चुका है। साथ में कमीशन क्या देगा वो भी यहाँ पर बता के रखा है। यहाँ पर देखो साफ साफ लिखा गया है कि एक्सिस बैंक का सिग्नेचर या प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड अगर आप अप्लाई करते हो, अगर आप अप्लाई करते हो तो एक कार्ड के पीछे आपको सात सौ पचास रुपया दिया जाएगा कमीशन के थ्रू। तो ये कार्ड आप कहाँ से अप्लाई करोगे वो भी इस डिजिटल सेवा पोर्टल में आपको दिखाने वाले हैं, तो आप वीडियो लास्ट तक देख सकते हो। अभी यहाँ पर नीचे इस फोटो में देखोगे तो congratulation L I C Axis bank credit card service live on digital Seva portal, यहाँ पर ये बता के रखा है और कार्ड का डिजाइन क्या होगा वो भी यहाँ पर दिखा के रखा है। सिग्नेचर कार्ड कुछ इस प्रकार से होगा और यहाँ पर देखो प्लेटिनम कार्ड कुछ इस प्रकार से होगा। तो ये हो गया दूसरा एक्सिस बैंक का ही है। अब नीचे आएंगे, यहाँ पर देखो एच डी एफ सी का एक सर्विस लाइव हुआ है, अटल पेंशन योजना, जो एच डी एफ सी में भी अब खाता खोला जा सकता है। किसके थ्रू होगा ये? CSC के थ्रू ही ओपन होने वाला है। लेकिन इसमें ये नहीं बताया गया है कि कितना कमीशन मिलने वाला है, लेकिन यहाँ पर एज भी बताया गया है कि अठारह से चालीस वर्ष के उम्र यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो।
अब आ जाएंगे चौथे वाले सर्विस में। तो चौथे वाले सर्विस, ये सर्विस नहीं, हालांकि ये चेतावनी है। यहाँ पर देखोगे अगर आपका एक्सिस बैंक का बीसी पॉइंट है तो यहाँ पर आपका आईडी बहुत जल्द सस्पेंड होने वाला है या फिर हो सकता है। यहाँ पर ये साफ साफ दर्शा के रखा है कि हर महीने कम से कम 25 लेन देन करने की आवश्यकता। अगर 25 ट्रांजैक्शन आप नहीं करते हो एक्सिस बैंक के थ्रू, अगर आपको एक्सिस बैंक का बीसी पॉइंट मिला है और 25 ट्रांजैक्शन नहीं करते हो महीने भर में, तो यहाँ पर क्या होगा, आपका आईडी जो है सस्पेंड कर दिया जाएगा। और ये 23 फरवरी लास्ट डेट दिया गया है कि 23 फरवरी तक आप 25 ट्रांजैक्शन कम से कम करो। और बता दें अगर आप एक्सिस बैंक का अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो इसमें कोई भी बीसी पॉइंट की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपके पास CSC आईडी होना चाहिए, इंस्टेंट आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। अब चलिए हम डिजिटल सेवा पोर्टल में आएंगे और यहाँ पर जैसे लॉगिन करोगे यहाँ पर आपको लोन लिखना है। लोन यहाँ पर शो करेगा, यहाँ देख लीजिए लोन बाजार, यहाँ पर आप क्लिक करोगे। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे आपको डिजिटल सेवा कनेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, आप कनेक्ट में क्लिक करोगे, इस प्रकार से ये लॉगिन हो जाएगा आपका। यहाँ पर आईडी शो करेगा, आपका लॉग आउट का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्रेडिट कार्ड कहाँ से अप्लाई होगा। क्रेडिट कार्ड अप्लाई शुरू हो चुका है, अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया तो अप्लाई करके देख सकते हो, या फिर नेक्स्ट वीडियो होगा कि क्रेडिट कार्ड कैसे अप्लाई करें। तो यहाँ पर देखो क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन है, एक तो एक्सिस बैंक, HDFC का पहले से है और यहाँ पर देखो LIC का, जिसमें आपका साढ़े चार सौ से लेके साढ़े सात सौ रुपया कमीशन रखा गया है एक्सिस बैंक और LIC का। HDFC का बता नहीं सकते। अब यहाँ पर अकाउंट ओपन का ऑप्शन कहाँ पर है, यहाँ पर देखो अकाउंट ओपन, अकाउंट ओपन में जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ एक्सिस बैंक आ जाता है। एक्सिस बैंक में अभी क्या है, वीडियो केवाईसी के थ्रू ओपन हो रहा है। कोई भी अगर अकाउंट ओपन करना चाहोगे एक्सिस बैंक में तो वीडियो केवाईसी के थ्रू अप्लाई हो रहा है। लेकिन यहाँ पर ये क्या बता के रखा है कि कमिंग सून ई केवाईसी के थ्रू अकाउंट ओपन होने वाला है, लेकिन ये अभी तक लाइव नहीं हुआ है और कमीशन कितना देने वाला है वो भी यहाँ पर अभी बताया नहीं गया है। तो आने वाले टाइम में देखेंगे केवाईसी के थ्रू कितना दिन में अकाउंट ओपन शुरू होगा और उसमें कितना कमीशन रखा जाएगा। तो अगर आप क्रेडिट कार्ड अप्लाई करते हो डिजिटल सेवा के पोर्टल के थ्रू LIC या एक्सिस बैंक का, तो आपका अच्छा खासा कमीशन बनने वाला है। जल्दी से जल्दी जितना लोगों का हो सके आप क्रेडिट कार्ड बनवा सकते हो, वो भी घर बैठे। तो उम्मीद करता है ये जानकारी आप सभी को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके जाओगे।